स्वागत है आप सभी का अपने परिवार T10 study में। इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं 10वां का केमिस्ट्री का एक चैप्टर है मेटल एंड नॉन मेटल, उससे MCQ। तो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चंस बनेंगे। मैंने वही क्वेश्चंस को इसमें इंक्लूड किया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछे जा सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि आप लोगों को रेगुलर जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल पाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि निम्नलिखित में कौन उपधातु है। तो देखिए आपके सामने ऑप्शन है 4, आप इसमें करेक्ट आंसर बता सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एंटीमनी। एंटीमनी जो है वह आपका क्या है, उपधातु है। इसका लैटिन नाम होता है स्टेबियम। ठीक है, याद रखिएगा उसका संकेत दिया हुआ है SB, यानी कि स्टेबियम होता है इसका लैटिन नाम एंटीमनी का। ठीक है, बाकी ऑप्शन की बात कर लें, लोहा धातु है, कॉपर भी धातु है और निकेल भी क्या है, धातु है। ठीक है, लेकिन जब स्टेबियम की बात कर लेंगे ना तो ये उपधातु कहलाएगा। उपधातु कहते किसे हैं, पहले हम इसके बारे में जान लें। तो उपधातु वैसे पदार्थ को कहा जाता है जिसमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं। दूसरा प्रश्न की बात कर लें, निम्नलिखित में कौन अधातु है। तो देखिए इसमें भी आपके सामने ऑप्शन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कार्बन। कार्बन क्या है, अधातु है। ठीक है, सारे आपके बोर्ड के एग्जामिनेशन में पूछे जा चुके हैं सारे क्वेश्चन, ये 2013 में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कार्बन। ठीक है, अगला प्रश्न की बात कर लें, शुद्ध सोना को व्यक्त किया जाता है, यानी कह लें कि शुद्ध सोना जो होता है वह कितने कैरेट का होता है, वो आपके ऑप्शन में है। तो शुद्ध सोना जो होता है वह 24 कैरेट का होता है। और याद रखिएगा सोने की शुद्धता जो मापी जाती है वह किस में मापी जाती है, कैरेट में मापी जाती है। देखिए एग्जाम में एक बार पूछ लेता है कि सोना को किसकी मदद से शुद्ध किया जाता है। शुद्ध कहने का मतलब साफ़ किया जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा एक सॉल्यूशन आता है जिसको हम बोलते हैं एक्वारेजिया, या इसे अम्लराज के नाम से भी जानते हैं, जिसमें हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एक्वारेजिया में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का रेशियो क्या होता है। तो याद रखिएगा एक्वारेजिया में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और नाइट्रिक अम्ल का जो रेशियो होता है वह क्या होता है, 3:1, यानी कि 3:1 होता है। ठीक है, अगला प्रश्न की बात कर लें, लोहे की परमाणु संख्या कितनी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 26। लोहे की जो परमाणु संख्या होती है वह 26। देखिए आपको कम से कम 1 से 30 तक परमाणु संख्या याद होनी चाहिए। ठीक है, हो सकता है किसी का भी आप लोगों को एग्जामिनेशन में परमाणु संख्या पूछ लिया जाए। ठीक है, अगला प्रश्न बात कर लें, धातुओं की प्रकृति क्या होती है। ऑप्शन आपके सामने है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विद्युत धनात्मक। देखिए जितने भी मेटल होते हैं ना, वह अगर हम बात करें विद्युतः क्या होता है, धनात्मक होते हैं, और अधातु क्या हो जाएगा, ऋणात्मक होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए में आपका जो ऑप्शन है विद्युत धनात्मक, ये क्या है, धातुओं की प्रकृति होती है। और ऑप्शन नंबर बी में जो विद्युत ऋणात्मक, ये क्या होता है, अधातुओं की प्रकृति होती है, याद रखिएगा।
अगला है, कौन सा धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो मैंने पिछला वीडियो Periodic Table से रिलेट करके दिया था, तो उसमें भी मैंने ये क्वेश्चन को इंक्लूड किया था, तो इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। जो अधातु की जब भी बात करेगा तो याद रखिएगा अधातु ब्रोमीन है जो कि कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। लेकिन जब हम धातु की बात करेंगे तो वह क्या हो जाएगा? पारा यानी कि मरकरी। देखिए ब्रोमीन का संकेत याद रखिएगा, कभी कभार ब्रोमीन या फिर कोई भी तत्व देता है और उसका संकेत दे देता है तो उस समय कन्फ्यूज़न क्रिएट हो जाता है। तो ब्रोमीन का संकेत क्या होता है? Br होता है, ठीक है। पारा की बात कर लें तो पारा का Hg होता है। Hg जो है वह इसके लैटिन नाम से लिया गया है, तो पारा का लैटिन नाम क्या होता है? हाइड्रारजायरम होता है। क्या होता है? हाइड्रारजायरम, ठीक है। तो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाए जाने वाला अधातु हो जाएगा आपका ब्रोमीन, और जब धातु की बात करेगा तो पारा। अगला है, सीसा और टीन की मिश्र धातु को कहते हैं, ठीक है। तो सीसा और टीन की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा सीसा और टीन के मिश्र धातु को कहा जाता है सोल्डर, ठीक है। क्या कहा जाता है? सोल्डर। कभी कभार फ्यूज़ भी इसका ले लिया जाता है, याद रखिएगा फ्यूज़ भी जो होता है वो आपका सीसा और टीन का मिश्र धातु होता है। देखिए मैंने बार बार कहा, संकेत याद रखिएगा। सीसा को क्या बोलते हैं? याद रखिएगा सीसा को प्लम्बम बोलते हैं यानी कि Pb, ठीक है। और टीन को स्टेनम कहा जाता है यानी कि Sn, ठीक है। तो याद रखिएगा ये क्वेश्चन। अगला है, निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि लिथियम। देखिए आप तीन तत्व का नाम याद रखिएगा, चाकू से काटा जा सकता है लिथियम को, सोडियम को, पोटेशियम को। तो हो सकता है तीनों में से कोई भी आपके एग्जामिनेशन में ऑप्शन रहे, तो याद रखिएगा चाकू से किसे काटा जा सकता है? लिथियम, सोडियम और पोटेशियम तीनों को, ठीक है। अगले प्रश्न की बात कर लें, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है? तो ऑप्शन आपके सामने है, बताइएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गोल्ड। सोना जो है वह ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है। अगला प्रश्न है, ग्रेफाइट होता है। तो देखिए ऑप्शन आपके सामने है, विद्युत का कुचालक, विद्युत का सुचालक, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ग्रेफाइट की बात कर लें तो ग्रेफाइट क्या है? विद्युत का सुचालक है। याद रखिएगा एकमात्र अधातु जो विद्युत का चालन कराता है वो है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट किसका अपरूप है? तो याद रखिएगा कार्बन का, ठीक है। कार्बन के होते हैं तीन अपरूप, कौन कौन से? ग्रेफाइट, हीरा और फुलेरीन। तो ग्रेफाइट जो है वह विद्युत का सुचालक है, ठीक है। और हीरा जो है प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है, ठीक है। अगला प्रश्न है, पीतल है। तो देखिए पीतल है क्या? तो पीतल है एक मिश्र धातु जो किससे बनाया जाता है? तांबा और जस्ता के मिश्रण से बनाया जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मिश्र धातु। देखिए मिश्र धातु कहने का मतलब होता है धातुओं का या अधातुओं का मिश्रण। जब दो या दो से धातु या अधातु को एक साथ मिला करके एक नया पदार्थ बनाया जाता है तो उसे बोलते हैं हम मिश्र धातु, ठीक है। तो पीतल क्या है? एक मिश्र धातु है जो किससे बना होता है?
तांबा और जस्ता से। तो इसका ट्रिक याद रखिएगा, ट्रिक यानी कि ट्रिक बोल सकते हैं पी ताजी, ठीक है। पी से हो जाएगा पीतल, ता से तांबा और जी से जिंक, यानी कि तांबा और जिंक के मिलाने से क्या बनता है हमारा? पीतल बनता है। तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, लोहे को जिंक से लेपित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन है आपके सामने, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैल्वेनीकरण। देखिए गैल्वेनीकरण इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? हिंदी में बोलते हैं यशद लेपन या जस्तीकरण। तो याद रखिएगा, लोहे को जंग से बचाने के लिए जिंक का लेप चढ़ाया जाता है, जिसे हम गैल्वेनीकरण या यशद लेपन या जस्तीकरण कहते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। तो मैंने अभी जस्ट कहा था जो कार्बन का अपरूप है हीरा, वह प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, हीरा। देखिएगा प्रकृति में पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ जब कहे तो हीरा, लेकिन जब धातु बोलेगा तो याद रखिएगा धातु क्या हो जाएगा? यूरेनियम, सॉरी धातु हो जाएगा आपका प्लेटिनम, ठीक है। अगला प्रश्न की बात कर लें, बॉक्साइट निम्न में किस धातु का अयस्क है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एल्यूमिनियम। देखिए अयस्कों से रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप इसे भी कंप्लीट कर लीजिएगा कि कौन सा पदार्थ किसका अयस्क है, इससे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बॉक्साइट किसका अयस्क है? एल्यूमिनियम का अयस्क है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है? ऑप्शन आपके सामने है मैग्नीशियम, कैल्शियम, सोडियम या पोटेशियम। तो देखिए आपने पढ़ा होगा सक्रियता श्रेणी, ठीक है, जिसमें धातुओं को उनकी घटती क्रियाशीलता के आधार पर अरेंज किया गया था। तो उसमें सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सा? पोटेशियम था, उसके बाद सोडियम था। तो याद रखिएगा सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन हो जाएगा? पोटेशियम हो जाएगा, ठीक है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में है। तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए मैंने 10वां का जो प्रीवियस एग्जामिनेशन हुआ है, क्वेश्चन बैंक वगैरह मैंने देखा है, तो उसमें आपका सोडियम आंसर किया हुआ है। तो याद रखिएगा अगर ऑप्शन में पोटेशियम ना रहे तब हम उसका आंसर सोडियम करेंगे, ठीक है। लेकिन जब ऑप्शन में पोटेशियम रहे तो हम उसका आंसर क्या करेंगे? पोटेशियम करेंगे, ठीक है। पोटेशियम का संकेत क्या होता है? के होता है, जो इसका लैटिन नाम से लिया गया है। तो पोटेशियम का लैटिन नाम क्या होता है? कैलियम होता है, याद रखिएगा। और सोडियम का लैटिन नाम क्या होता है? नेट्रियम होता है। अगला प्रश्न है, किस रासायनिक यौगिक को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है? तो देखिए ऑप्शन है आपके सामने विरंजक चूर्ण, जिप्सम, चूना पत्थर या फिर कच्चा चूना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, gypsum. Gypsum की सहायता से क्या किया जाता है, यानी कि जिप्सम को गर्म करने पर हमें क्या मिलता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस मिलता है। अगला प्रश्न है, लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की पतली परत चढ़ाई जाती है? तो मैंने अभी जस्ट कहा था लोहा और लोहे की अगर हम बात करें, इस्पात की बात करें, तो दोनों को सुरक्षित रखने के लिए जंग से उस पर जस्ते का परत चढ़ाया जाता है, जिसे हम क्या बोलते हैं? गैल्वेनाइजेशन या यशद लेपन या जस्तीकरण। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जिंक। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी धातु साधारण ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो देखिए मैंने पहले ही बताया था धातु में क्या हो जाएगा? मरकरी, जो कि आपका लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, एक धातु जो हथेली पर पिघलने लगती है, तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग बताएंगे।
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सीजियम। सीजियम को जब हम हथेली पर रखेंगे तो यह क्या होता है, पिघलने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है सर्वाधिक तन्य धातु क्या है। तो देखिए तन्यता की बात कर लें तो तन्यता का मतलब क्या होता है, तो याद रखिएगा धातु का जो कैरेक्टर है तन्यता, आघातवर्धनीयता, विद्युत का सुचालक होना, ठीक है, ये सब क्या है, धातु का कैरेक्टर है। तो तन्यता जो होता है इसको कहा जाता है जब किसी पदार्थ को खींच करके हम तार के रूप में कन्वर्ट कर लें तो इसको तन्यता कहा जाता है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा तन्य पदार्थ की बात कर लें तो वो क्या हो जाएगा, सॉरी धातु की बात कर लें तो वो हो जाएगा सोना। सोना जो है सबसे ज़्यादा तन्य धातु है, ठीक है। और सर्वाधिक आघातवर्ध्य भी क्या है, सोना ही है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है एक अधातु जो कि गैसीय अवस्था में पाई जाती है। तो देखिएगा अधातु जो होते हैं सभी क्या होते हैं, आपका भंगुर होता है, लेकिन एक अधातु जो है वह आपका गैसीय अवस्था में पाया जाता है, जो है हाइड्रोजन, ठीक है। और हाइड्रोजन को आवर्त सारणी में कहाँ रखा गया है, बाईं तरफ रखा गया है, यानी कि धातुओं की तरफ रखा गया है। तो याद रखिएगा एक अपवाद के रूप में है, एकमात्र गैसीय अवस्था में पाया जाने वाला अधातु है। तो इस वीडियो में हम लोग रखते हैं इतना ही क्वेश्चन, जो क्वेश्चन बच रहे हैं उसे हम कल ही अपलोड करेंगे, यानी कि अगले वीडियो में। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी रिवीजन करने का मौका मिल पाए। चूँकि टाइम कम है तो रिवीजन ही एक बढ़िया तरीका है एग्जाम में मार्क्स ग्रो करने का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।